Hello nursery class, good morning. Okay, तो सबसे पहले मुझे हमारे स्टूडेंट्स के सारे पेरेंट्स से बात करनी है। अभी हमने मैथ्स का और इंग्लिश का जितना बुक में हमको लिख के दिया था स्कूल से, उतना हमने रिवीजन करवा लिया है, राइट? तो अभी अभी हम फिर से रिवीजन करने वाले हैं, लेकिन अभी आपको खुद को लिखना पड़ेगा अपने बच्चों की बुक में। फॉर एग्जाम्पल, अभी आज हम ए टू पी करने वाले हैं, तो आपको ए टू पी ऐसा हेडिंग देना है और ऐसा डॉट्स करके देना है अपने बच्चों को, ताकि वो लोग प्रैक्टिस कर सकें। ओके पेरेंट्स, अंडरस्टूड? तभी जो भी मैं ये वीडियो में दिखा रही हूँ वो आपको खुद को अपने बच्चों की बुक में लिखना है, ऐसा लिख के देना है और फिर वो लोग प्रैक्टिस करेंगे। अंडरस्टूड पेरेंट्स? आप सबको समझ में आया? और कुछ भी क्वेरी हो तो कभी भी मुझे मैसेज या कॉल करके पूछ लेना, मैं आपको अच्छे से समझा दूंगी। ओके ओके सो स्टूडेंट्स, आज हम इंग्लिश और मैथ्स का रिवीजन करने वाले हैं। ओके, पहले हम इंग्लिश का करते, पहले आपको ए टू पी का पूरा रिवीजन करना है। ए टू पी हमने लास्ट टाइम लिखा था, राइट? लेटर ए से लेटर पी तक। वैसे ही आपको आज भी ए टू पी ऐसे लिखना है, यहाँ से ए से लेके पी तक पूरा लिखना है दो बार। ओके स्टूडेंट्स, ये हो जाए। उसके बाद मैच विथ लेटर्स करेंगे हम। मैच विथ लेटर्स में पेरेंट्स आपको ऐसा लिख के देना है अपने बच्चों की बुक में और फिर वो लोग करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो मैच विथ लेटर्स करना है और आज ए टू पी लिखने वाले। हम क्या करने वाले हैं आज? हमको क्या सिखाया है? हमको ए टू पी लिखना है और मैच विथ लेटर्स करना है। मैं पिक्चर्स आपको भेज दूंगी तो वो हिसाब से अपने बच्चों की बुक में लिख के और बाद में उनको देना। ओके, वो हो जाए उसके बाद हम मैथ्स पे आने वाले। मैथ्स की बुक निकालो और हमको वन टू टेन हमको आता है, राइट? वन से लेके टेन तक हमने प्रैक्टिस किया था, वैसे ही अभी भी आपको प्रैक्टिस करना है, वन टू टेन लिखना है। पेरेंट्स आपको ऐसे वन टू टेन का हेडिंग देना है और एक बार आपको लिख के देना है और यहाँ पे डॉट्स करना है। आप सबको दिख रहा है, I hope so. ऐसे डॉट्स करके अपने बच्चों को देना है ताकि वो लोग प्रैक्टिस कर सके।
वन टू टेन लिखे, लिखोगे आप सब लोग और फिर काउंट एंड राइट। अभी आप सब लोग पूछोगे ये तो हमने किया ही नहीं है। आप सबको याद है जब जब हम मैथ्स का ओरल करते थे तभी मैं एक छोटी सी बुक में ड्रॉ करती थी और काउंट करते थे हम। यस, वैसा ही सेम हमको काउंट एंड राइट करना है। पेरेंट्स ऐसे पिक्चर्स ड्रॉ करके देने हैं बच्चों को सेम टू सेम, और यहाँ पर डैश छोड़नी है, यहाँ पर डैश करना है ताकि वो लोग काउंट करें और लिखे, काउंट करते जाए और लिखते जाए। हम फर्स्ट दो करते फॉर एग्जाम्पल बच्चों ये कितने ट्रायंगल है काउंट करो, one two three four five, five है तो यहाँ पे फाइव लिखो। नेक्स्ट ये कितने स्टार्स हैं, one two three four five six seven, तो यहाँ पर सेवन लिखो। अंडरस्टूड स्टूडेंट्स? आपको काउंट करते जाना है और लिखते जाना है। मैं ये सबके फोटोज हमारे ग्रुप पे डालूंगी, वो हिसाब से आप सब लोग पेरेंट्स आप बच्चों की बुक में ऐसा बनाना, ऐसा ड्रॉ करके देना, उनको हेल्प करना और फिर वो लोग प्रैक्टिस करें। ओके एवरीवन, और कुछ भी डाउट्स हो तो मुझे मैसेज या कॉल करना। Okay, bye bye, see you.